हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों आज ये वीडियो के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा कि EHT का ये जो नीचे पिन, तो दोस्तों ये स्क्रीन पिन है और इसका ऊपर जो पिन है ये फोकसिंग पिन है। ये दोनों पिन को घुमाने का बाद EHT का जो ये दो वायर है, ये दो वायर जो आप देख रहे हो, ये दो वायर का जो वोल्टेज आउटपुट देता है, ये वोल्टेज को एडजस्ट किया जाता है। बट दोस्तों ये दो वायर का अंदर कितना आउटपुट मिलता है, आज आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि ये जो वायर जो बेसबोर्ड का अंदर जाता है, जो फोकसिंग मेनली फोकसिंग पिन होता है, ये फोकसिंग पिन का अंदर कितना वोल्ट मिलता है, आज आपको लाइव टेस्ट करके दिखाऊंगा ये वीडियो के अंदर। चलिए मैं वीडियो स्टार्ट की। मेरा पास ये चाइना PCB है, कुछ भी टीवी PCB हो सकता है। तो उसका अंदर जब पिक्चर प्रॉब्लम हो जाता है तो एक वोल्टेज जो इम्पोर्टेंट वोल्ट है वो बहुत टेक्नीशियन चेक नहीं करता है और अंदाज़ा से काम करता है, क्योंकि हो सकता है स्क्रीन का ऊपर जो पिक्चर आना चाहिए पिक्चर नहीं आ रहा है, हो सकता है white display प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इसी तरह प्रॉब्लम जब आता है तो बहुत टेक्नीशियन 180 वोल्ट लाइन जो होता है, ये 180 वोल्ट लाइन को चेक करता है। उसका बाद RGB जो सिग्नल आउटपुट होता है ये सब चेक करता है। मान लो इसका सब कुछ वोल्ट ओके है, बेस बोर्ड का जो वोल्टेज होता है, तो दोस्तों ये बेस बोर्ड है, इसका अंदर जिस पोजीशन पर जितना वोल्ट आना चाहिए वो बताया गया कि सब कुछ वोल्टेज ओके है, तब भी प्रॉब्लम हो रहा है। तो इसलिए दोस्तों ये खास करके ये इसलिए वीडियो बना रहा हूँ कि बेस बोर्ड का जो जितना वोल्ट है सब कुछ सेम है। बट दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो बेस का मिडिल पिन है इसका अंदर कितना वोल्ट आना चाहिए, ये कभी आप चेक किया है कि नहीं? ज़रूर आप बताएगा, नहीं तो इसका अंदर तो कभी मैं वोल्टेज चेक नहीं किया। तो चलिए मैं प्रैक्टिकली आपको इसका अंदर वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ कि यहाँ पर कितना वोल्ट आना चाहिए। ये जो बेस का मिडिल पिन होता है यहाँ पर कितना वोल्ट आना चाहिए और इसका अंदर जो वोल्टेज आता है, ये जो मोटा वाला रेड वायर है EST जो इससे जो आता है इसका अंदर आता है और उसका बाद यहाँ पर वोल्टेज मिलता है, ठीक है। जो पिक्चर ट्यूब का जो मिडिल पिन होता है उसका अंदर वोल्टेज जाता है। और दोस्तों और एक जो वायर है ये G2 का वायर है, ये जो PF आप देख रहे हो सभी CRT PCB का अंदर ये पोजीशन पर एक PF देखा जाता है। तो ये PF negative के साथ कनेक्शन रहता है। तो ये PF जब शॉर्ट हो जाता है तो क्या होता है कि स्क्रीन का लाइट नहीं देखा जाता है, स्क्रीन का अंदर कुछ भी लाइट देखने को नहीं मिलेगा। मतलब ये जो G2 volt, ये वोल्ट नहीं मिलेगा तो तब भी स्क्रीन का अंदर नो लाइट प्रॉब्लम देखा जाता है, ठीक है।
और दोस्तों ये स्क्रीन वोल्ट, ये G2 voltage जो है, तो दोस्तों ये G2 voltage को स्क्रीन वोल्टेज कहा जाता है, क्योंकि ये जो वायर है, ये वायर जो EST का अंदर ये जो बॉडी है इसका अंदर इसका नीचे स्क्रीन लिखा है, ये जो EST का नीचे स्क्रीन लिखा है। तो दोस्तों ये G2 voltage screen control घुमाने का बाद ये वोल्टेज अप डाउन होता है, ठीक है। और उसका बाद EST का ऊपर वाला जो पिन है, ये जो पीसेट टाइप, तो दोस्तों ये ऊपर वाला फोकसिंग का कंट्रोल होता है। तो दोस्तों ये फोकसिंग कंट्रोल का जो पिन है, ये घुमाने का बाद ये जो रेड वाला वायर है, जो बेस का मिडिल पिन होता है, इसका अंदर वोल्टेज को आप एडजस्ट कर सकते हो, आप वोल्टेज को थोड़ा सा हाई और लो कर सकते हो। तो इसका दोनों वोल्टेज एडजस्ट करने का सिस्टम EST का पास ही रहता है। ये जो EST है, EST का पास ही रहता है। तो ये स्क्रीन और फोकस दोनों पिन को आपको लास्ट में दिखाऊंगा, क्योंकि मैं आपको अच्छा करके दिखाने के लिए PCB को मैं सेट किया। और देखिए नॉर्मल सा मीटर है, ठीक है। तो ये मीटर को 200 DC range पर मैं सिलेक्ट किया, ठीक है। और मीटर का ये जो नेगेटिव कॉर्ड, ये लाल रेड वायर को मैं इस तरह कनेक्शन किया नेगेटिव कॉर्ड को, क्योंकि मैं अच्छा करके दिखाऊंगा। और मैं मोबाइल को मैं एक हाथ से, मतलब मोबाइल कैमरा को मैं एक हाथ से पकड़ के आपको दिखाता हूँ पूरा फ्रेश करके, क्योंकि आपका मन में कुछ डाउट ना हो जाए। और ये PCB में बाहर कनेक्शन किया, EST cap को आप देख सकते हो बहुत दूर में रखा हूँ, ठीक है, EST cap को। और इसका इंडिकेटर इधर है। और दोस्तों ये न्यू PCB है, ये पूरा रनिंग PCB है। तो चलिए अभी इसी टाइम EST का जो स्क्रीन कंट्रोल और फोकसिंग कंट्रोल होता है, ये दोनों स्क्रीन को मैं ये देखिए दोस्तों आपको दिखाता हूँ। ये जो स्क्रीन कंट्रोल और फोकसिंग कंट्रोल, ये जो दोनों, इसको मैं हाई कर दिया, ठीक है। हाई कंडीशन पर आपको दिखाऊंगा कि कितना वोल्ट मिलेगा, और उसके बाद इसको लो करके दिखाऊंगा कि लो कंडीशन पर कितना वोल्ट मिलेगा। फर्स्ट मैं ये हाई करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये हाई है और ये लो करके ये लो है, तो दोस्तों ये भी मैं हाई करके आपको दिखाता हूँ। पूरा फुल कर दिया। इसी कंडीशन पर G2 पर कितना वोल्ट मिलता है और ये दोस्तों फोकसिंग पिन पर कितना वोल्ट मिलता है। चलिए सप्लाई दे देता हूँ और इंडिकेटर पर आप फॉलो कर सकते हो। देखिए दोस्तों इस टाइम इंडिकेटर ऑन है, EST भी बन गया, EST का बहुत दूर है तो कोई बात नहीं। फास्ट आपको देखूंगा कि G2 volt आप मीटर पर फॉलो कर सकते हो। देखिए ये G2 पर कितना वोल्ट, 38 वोल्ट आ रहा है। तो दोस्तों ये वोल्ट नहीं आएगा तो EST से नो लाइट प्रॉब्लम होगा। और ये जो PF negative के साथ कनेक्शन है, 102 नंबर का PF होता है 2 kV का, तो ये PF short हो जाएगा तो वोल्टेज नेगेटिव पर चला जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज देखने को नहीं मिलेगा तो स्क्रीन ब्लैक होगा, मतलब लाइट नहीं आएगा। ये G2 का पिन वोल्टेज है, क्लियर हो गया। और दोस्तों उसका बाद चलिए ये जो फोकसिंग का पिन है, मिडिल पिन, इसका अंदर मैं टच करके दिखाता हूँ। बट दोस्तों ये हल्का सा टच करेगा तो इसका अंदर मीटर का ये कॉट का अंदर फायरिंग मिलेगा। तो दोस्तों आपको डायरेक्ट पूरा टच करना पड़ेगा। देखिए किस तरह मैं टच करके आपको दिखाता हूँ। देखिए इस तरह टच करने के बाद इसका अंदर कितना वोल्ट, 109 वोल्ट इसका बीच में आ रहा है। ठीक है, चलिए मैं ओपन कर देता हूँ। देखिए दोस्तों ओपन कर दिया। ठीक है, तो जो दोस्तों छोटा छोटा मीटर होता है तो वो मीटर से चेक करेगा तो ये पोजीशन का वोल्टेज दोस्तों छोटा मीटर मतलब इस तरह मीटर होगा तो ठीक है, ये मीटर भी फॉल्ट हो सकता है। ठीक है, तो मेरा पास जो मीटर है ये मास्टेक कंपनी का मीटर है। ठीक है, ये ख़राब नहीं होगा। चलिए मैं दोबारा आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ कि G2 volt जो फर्स्ट आपको दिखाया, G2 volt देखिए अभी 37-8 वोल्ट का आसपास है। ठीक है, बैंडेड PCB का अंदर 40-45 का आसपास भी हो सकता है। ठीक है दोस्तों, चलिए फिर भी आपको जो G2 voltage और स्क्रीन वोल्टेज आपको दिखाया, उसका बाद बेसबोर्ड का जो मिडिल पिन जो फोकसिंग पिन होता है, ये फोकसिंग पिन वोल्टेज फिर भी आपको दिखाता हूँ। देखिए फोकसिंग पिन 109 वोल्ट का आसपास। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आपको ये दो इम्पोर्टेंट वोल्ट दिखाया। चलिए मैं सप्लाई को ऑफ कर देता हूँ। देखिए इंडिकेटर ऑफ हो गया। और उसका बाद आपको इसी टाइम जो देखूंगा कि ये जो स्क्रीन कंट्रोल और फोकसिंग कंट्रोल दोनों कंट्रोल को मैं पूरा लो कर देता हूँ। ठीक है, देखिए पूरा लो कर दिया और ये कंट्रोल को मैं लो कर दिया। ठीक है, पूरा लो कर दिया। लो करने के बाद कितना वोल्ट आना चाहिए चलिए मैं एक बार देखता हूँ। चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ। सप्लाई दे दिया, इसका इंडिकेटर ऑन हो गया। और इसी टाइम तो दोस्तों ये G2 पर कितना वोल्ट आ रहा है देखिए 24 वोल्ट का आसपास। ठीक है, G2 पर 24 वोल्ट का आसपास पूरा लो करने के बाद। और फोकसिंग पिन पर कितना वोल्ट चलिए मैं टेस्ट करके देखता हूँ। तो दोस्तों अभी फोकसिंग पिन पर 28 वोल्ट। ठीक है दोस्तों, तो आपको इसी टाइम एक एक जो EST का पिन होता है मैं आपको घुमा के दिखाता हूँ। चलिए मैं सप्लाई को फर्स्ट ऑफ कर देता हूँ। फर्स्ट ये जो नीचे वाला पिन है जो G2 voltage को एडजस्ट किया जाता है, इसको मैं थोड़ा हाई कर देता हूँ। थोड़ा हाई किया, ठीक है। ये EST का नीचे वाला जो पिन है, जो स्क्रीन कंट्रोल है, G2 control भी आप बता सकते हो। चलिए मैं दोबारा सप्लाई दे देता हूँ। सप्लाई दे दिया। अभी इसी टाइम G2 pin पर कितना वोल्ट देखिए 29 वोल्ट। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा बड़ा है। चलिए मैं और थोड़ा बढ़ा के आपको दिखाता हूँ। ये G2 और थोड़ा बढ़ाया और उसके बाद G2 पर कितना वोल्ट अभी देखिए 36 वोल्ट। ठीक है, इस तरह इसका वोल्टेज थोड़ा सा अप डाउन आप कर सकते हो। और जो फोकसिंग पिन वोल्टेज अभी कितना है अभी फोकसिंग पिन वोल्टेज देखिए 28 वोल्ट। तो चलिए ये EHT को ऊपर जो फोकसिंग पिन है, ये फोकसिंग पिन को थोड़ा सा मैं हाई कर देता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा मैं हाई किया, उसका बाद ये मिडिल पिन वोल्टेज कितना आ रहा है अभी देखिए 43 वोल्ट। तो दोस्तों आपको मैं कन्फर्म किया कि EHT का कौन सा पिन घुमाने का बाद कौन सा पिन वोल्टेज चेंज हो जाता है, ठीक है। आपको प्रैक्टिकली ये दिखाया, क्योंकि दोस्तों चलिए मैं सप्लाई अप कर देता हूँ, क्योंकि एक दोस्त का मैं कमांड के ऊपर ये वीडियो बनाया, तो ये वीडियो के अंदर जो इन्फॉर्मेशन आपको शेयर किया, आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, और ये चैनल पर आप नया है तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। और दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉब्लम के ऊपर आप लॉन्ग डिस्कस करना चाहता हो तो आप टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो सकते हो। तो ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर टेलीग्राम ग्रुप लिंक मिल जाएगा, और दोस्तों एक टेलीग्राम चैनल लिंक मिल जाएगा। तो ग्रुप पर ज्वाइन होने का पहले टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो दोस्तों ये सब करने का पहले, लिंक क्लिक करने का पहले आपको प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा व्हाट्सएप जैसा, ठीक है दोस्तों। Thank you ये वीडियो फुल वॉच करने के लिए।